माँ पापा की गोद में खेली, भैया दीदी के साथ सोई, थोड़ा दादू की डांट से रोई तो कभी दादी की थपकी पर खूब की हमजोली। ऐसी थी मेरी छोटी सी ज़िंदगी। अब बढ़ रही हूँ आगे, न जाने कितनी है बाधाएं। माँ ने सिखाया कभी टूटना मत, पापा ने कहा था कभी झुकना मत। दादा दादी का तो याद नहीं, भैया दीदी बस मेरी कल्पना ही। माँ पापा के आदर्शों पर चलने की कल्पना कर रही हूँ। माँ पापा के बताए समाज के उन चार लोगों को ढूंढ रही हूँ, क्योंकि अब मैं बड़ी हो रही हूँ। यस। <clears throat> पहले से मिली तो उसने कहा समाज मेरा है क्योंकि मेरा नाम अंधेरा है। मैं डर गई और थोड़ा सा झगड़ गई। माँ ने तो कहा था हमारी दुनिया में समाज में सिर्फ उजाला है, पर अब जान पाई यहाँ कितना घनघोर अंधेरा है। इस अंधेरे में चलने की कोशिश कर रही हूँ क्योंकि अब मैं बड़ी हो रही हूँ। अंधेरा छूटा ही था कि पड़ाव दूसरा आया। मेरे चेहरे पर थोड़ा सा सुकून आया और आगे खड़ा एक और साया पाया, जिसको देख कुछ समझ ना आया। आखिर मैंने पूछ ही लिया और उसने कहा मैं भ्रम, ये बता दिया। मैं फिर भी ना समझ पाई। कहने लगा मैं तुझ में हूँ, तेरी माँ में हूँ, न जाने कितनी पीढ़ी से सदा इस जहाँ में हूँ। तो मैं ताक कर पूछी, मैंने कहा इंसान तो मैं भी हूँ, ऐसी अनुभूति मैंने ना पाई। मैं तो विडंबनाओं को सदा सुलझाती आई। अब तुम्हारे यहाँ कोई काम नहीं, किसी को भी तुम्हारी ज़रूरत नहीं। वह बोला ज़रा सब्र कर है लड़की, कहाँ चल दी यूँ अकड़ी अकड़ी, तू भूल गई, तू भ्रम जाल में फंस गई, क्योंकि समाज का रिवाज है, अगर उसकी सुनी तो तू रुक गई। आगे का सफ़र भी भ्रमित होगा, पर तेरी जिंदा दिली पर आज ये भ्रम भी भ्रमित होगा। काश तू सारे काश तू सारे रास्ते बुझा दे और आगे खड़े क्रोध से मुझे बचा ले। मैंने ताक कर पूछा, क्रोध की भी यहाँ लाइन है? <laughs> उसने हंसते हुए बोल दिया अरे अब इस एरिया, इसी का तो एरिया में वर्ल्ड वाइड है। मैं तो निराश होकर चल रही थी। कोने में खड़ी दस बीस प्रतिशत दुनिया मारे दुनिया क्रोध के मारे डर रही थी। मैंने पूछा आप सब यहाँ क्यों खड़े हैं? चलिए मेरे हम सफ़र बन जाइए, आगे मैं चलूँगी, थोड़ा पीछे पीछे आप भी आइए। सब बोले क्रोध से लड़ोगी तो जला दी जाओगी, उसे प्रेम का पाठ पढ़ाया तो काट दी जाओगी, <clears throat> बच्चे जैसी जिद की तो भ्रूण हत्या का शिकार हो जाओगी, काटी जाओगी, मारी जाओगी, जलाई जाओगी। इन सबसे अच्छा है कि तुम आगे ही ना जाओ। मैं बड़ी ठहाके लगाकर लगाकर हंसी और कहा अरे मैं नहीं डरती इस क्रोध से, मैं तो पहले ही चारों से मिलने की सोच कर आई थी। इतने में घूरता हुआ क्रोध मुझे देखकर बोला क्या तू सच में मुझसे जीत पाएगी? मेरी बिछाई इस कांटों भरी अंगारों की ज़मीन पर अपने नरम कदम रख पाएगी?
अगर पार कर ली तूने ये विपदा तो आगे चलकर बात करेंगे। मैंने कहा रास्ता बिछाओ, मैं नहीं हम चलेंगे। क्रोध आंखों में प्रश्न लेकर मुझसे पूछा कौन, तो मैंने कहा तुम और मैं। तब हंसकर पटक दिया मुझे उस आग में, पर मैंने भी कसकर पूरे पद पर पकड़ी रही उसकी टांगें। वो जलता सुलगता सा कराह कर खड़ा हो गया। मैंने कहा क्यों, खुद पर पड़ी तो क्रोध भी ठंडा हो गया। दूसरों पर दूसरों पर बरसाना अंगारे आसान होता है। तुम चंद लोगों की वजह से ही यहाँ हर दिन न जाने कितनी लड़कियों का मरना होता है। हर घर के कोने में पड़ा है ना तेरा बिस्तर, पर अब उजाड़ने आ रही है कोई ना कोई लड़की ओढ़कर प्यार की मेरे जैसी चादर। क्रोध चीखता हुआ भाग रहा था, पीछे से भ्रम मैं भी हूँ, और अंधेरा तो जैसे खुद ही गायब हो रहा था। मैंने पीछे पलटकर लोगों से कहा तुम क्यों डर रहे थे, पर मैंने वहाँ देखा कोई नहीं था, कुछ लाल कण ही थे, थोड़ी सी हलचल थी। तब आवाज़ आई, सुबह हो गई नन्ही कली, चल आज से हफ्ते भर बाद दुनिया देखने का समय आ गया है। मैं समझ गई कि लड़ने वाली कोई और नहीं, मेरी माँ थी, जिसने तीन को बहा भगाने की कहानी मुझे सुनाई थी। पर सुबह के उजाले की किरण में चौथी वो और उसकी आशाएं मेरे समक्ष होंगी। और मैंने भी हृदय से हृदय का वादा किया, तेरी ममता की कसौटी पर खरी उतरूंगी, तेरे समाज को तुझसे बढ़कर परखूंगी, तेरे समाज को तुझसे बढ़कर परखूंगी। धन्यवाद।